हे गाइस तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Taarak Mehta शो की जो नई अंजलि है। जी हाँ दोस्तों, एक्ट्रेस सुनैना फौजदार, तो उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि मैं नेहा मेहता नहीं बन सकती। अब ये स्टेटमेंट उन्होंने किस संदर्भ में दी है, क्या उन्होंने पूरा वाक्य बोला है इस बारे में, तो गाइस ये वीडियो में हम यही पता लगाने वाले हैं। तो गाइस पूरी मीडिया रिपोर्ट पढ़ने वाले हैं कि क्या आई है, उन्होंने क्या कहा है। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो मीडिया रिपोर्ट है उसके मैं यहाँ पर पढ़ देता हूँ। Popular TV show Taarak Mehta ka Ooltah Chashmah में एक्ट्रेस सुनैना फौजदार ने अंजलि भाभी बनकर एंट्री ली है। इससे पहले यह किरदार नेहा मेहता निभा रही थी। पिछले कुछ समय से उनके और नेहा के किरदार की तुलना की जा रही है। इस पर सुनैना ने रिएक्शन देते हुए कहा कि वह नेहा मेहता नहीं बन सकती, लेकिन लोगों को एंटरटेन जरूर कर सकती है। सुनैना फौजदार ने कहा कि वह Taarak Mehta ka Ooltah Chashmah में अपनी जगह बनाने पर फोकस कर रही है। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा, मेरा मानना है कि ऑडियंस को पूरा अधिकार है कि वह हमें अच्छा या फिर बुरा फीडबैक दे। हमें जो भी फेम मिलता है वह उनकी वजह से ही है। मैं कहती हूँ कि अगर हमें उनसे अपनी प्रशंसा सुनने को मिलती है तो हमें नेगेटिव फीडबैक के लिए भी तैयार रहना चाहिए। मैं जानती हूँ कि मेरी तुलना की जाएगी क्योंकि यह एक पॉपुलर शो और लोगों ने हमेशा किरदारों की सराहना की है। इसके बाद सुनैना का कहना है कि वह खुद के लिए जगह बनाना चाहती है। उन्होंने कहा, हर कोई एक मौका पाने का हकदार है। मैं नेहा जी नहीं बन सकती हूँ, लेकिन सुनैना के रूप में लोगों को एंटरटेन कर सकती हूँ। मैं अपने फैंस की वजह से यहाँ पर हूँ, इसलिए मैं किसी को नज़रअंदाज नहीं करती। कुछ लोग कहते हैं कि मेरी आवाज़ ऐसी है, ऐसे में कई तरह की तुलनाएं हैं। मैं कहना चाहती हूँ कि यहाँ पर मैं किसी को रिप्लेस करने के लिए नहीं हूँ, बल्कि खुद की जगह बनाने के लिए हूँ। मैं चाहती हूँ कि ऑडियंस मुझे एक मौका और प्यार जरूर दे। तो गाइस यहाँ पर सुनैना फौजदार ने जब नेहा मेहता से उनसे हमेशा कंपैरिजन की जा रही है तो उसके बारे में क्लियर किया है सब कुछ, अपनी स्टेटमेंट दिया कि वो नेहा मेहता जैसी नहीं बन सकती, लेकिन ऑडियंस को एंटरटेन जरूर कर सकती है। तो गाइस आप इसके बारे में क्या सोचते हो, अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अब तो दोस्तों नई अंजलि भाभी को आए हुए काफ़ी टाइम हो गया, तो ये भी क्वेश्चन जरूर बताइएगा, इसका आंसर जरूर बताइएगा कि आपको दोनों में से कौन सी अंजलि ज़्यादा बेटर लगती है।